हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर चैप्टर आया है। When People Rebel 1857 and After, the book here Our Past third, that's important. देखा जाए तो जब लोग विद्रोह करते हैं अठारह सत्तावन के, यहाँ पर जो हमारे समक्ष कक्षा आठवीं का इतिहास का जो बुक है काफ़ी महत्वपूर्ण है, हमारा अतीत पार्ट तीन, और ये एग्जाम पैटर्न व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। यहाँ पर Tripan study centre जो है आपके समक्ष ये टॉपिक को हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में लाएगा, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। हिंदी के साथ आपको इंग्लिश में भी ये बात समझाई जाएगी जो काफ़ी महत्व रखेगा। और देखा जाए तो इसमें जो है हर एक क्वेश्चन जो है सिलेबस के अंतर्गत है, तो ये और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। यहाँ तक की बात ये आती है एमसीक्यू तो एक बहाना है, आपको जो है पूरा चैप्टर को मुझे समझाना है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ टॉपिक क्या आया है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं चैप्टर काफ़ी महत्वपूर्ण है कि जब लोग विद्रोह करते हैं अठारह सत्तावन और उसके बाद, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है। और ये जो है इतिहास का जो है पुस्तक हमारा अतीत पार्ट तीन से लिया गया है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें हम एमसीक्यू के अंतर्गत हर एक क्वेश्चन करेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। ये एमसीक्यू जो है आपके न्यू सिलेबस पे आधारित है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण और बन जाता है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। देखा जाए तो ये सब महत्वपूर्णता के साथ हमारा देखते हैं क्वेश्चन क्या आया है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया होगा। क्वेश्चन है अठारह छप्पन में किस गवर्नर जनरल के निर्णय लिया कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल राजा थे और उनके किसी भी वंशज को इसके बाद राजा के रूप में मान्यता नहीं दी जाएगी। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसी कारण से जो है अठारह सत्तावन का जो है बिगुल बजाई गई थी, क्योंकि राजा मानने से इनकार अंग्रेजों ने कर दिया था। तो यह क्वेश्चन यही है कि अठारह छप्पन में किस गवर्नर जनरल ने निर्णय लिया कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल राजा थे, यानी अंतिम मुगल राजा होंगे, उसके बाद किसी को राजा नहीं बनाई जाएगी और किसी वंशज को इसके बाद राजा बनाने की मान्यता नहीं दी जाएगी।
The question here in in 1856 which governor general decided that uh, Bahadur Shah Zafar was the last Mughal king and none of his the descendant would be recognized as a kings uh, hereafter. You know that question is very interesting. In 1856, which is the governor general decided that uh, Bahadur Shah Zafar was the last Mughal king. Option पे अगर नज़र दौड़ाएँ तो ऑप्शन कहता है पहला लाल लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ऐसा किया था, बी कहता है लॉर्ड कैनिंग ने किया था, सी वॉरेन हेस्टिंग्स ने की थी, या डी विलियम बेंटिंक ने किया था। तो देखा जाए दोस्तों इस समय जो गवर्नर था अठारह छप्पन में वो गवर्नर थे लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग जो थे उस समय के गवर्नर थे, यानी लॉर्ड कैनिंग, यानी ऑप्शन बी आपका सही है। ठीक है, लॉर्ड कैनिंग के कारण ही उन्होंने ये घोषणा किया कि जो है मुगल साम्राज्य के अब कोई भी राजा नहीं बनेगा, बहादुर शाह जफर जो होंगे अंतिम शासक होंगे, उसके बाद किसी को भी मान्यता नहीं दी जाएगी। इन सब कारणों के कारण जो है अठारह सत्तावन की जो है बिगुल बजाई गई थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन बनता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है option B Lord Canning and Lord Canning, तो आप बी ऑप्शन के साथ जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है ग्वालियर पर अंग्रेजों ने पुनः कब्जा किस सन में किया था? ग्वालियर पर अंग्रेजों ने पुनः कब्जा किस वर्ष किया था? When was the Gwalior recaptured by the British? When the Gwalior recaptured by British? The option है अठारह में या बी 1842 में या 1825 में या अठारह में। तो क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, समझ वाली है कि ग्वालियर पर अंग्रेजों ने पुण्य कब्जा कब किया था। तो मैं थोड़ा सा आपको एक दृश्य बता सकता हूँ कि जब अठारह सौ सत्तावन क्रांति हो गई थी और अठारह सौ सत्तावन क्रांति में कई जगहों पर जो है अंग्रेजों को कब्जा को ख़त्म कर दी गई थी और उसमें ग्वालियर भी था। ग्वालियर जो है इंडियन लोगों ने कब्जा कर लिया था और फिर अंग्रेजों ने ही उसको जो है अपने अधिकार में ले लिया था। तो जर्नल सी बात है, अठारह सत्तावन के बाद ये घटना घटी थी। तो बात घटी थी जिसका मतलब अठारह सौ जो है अंठावन यानी 1858 में, 1858 में यानी ऑप्शन डी सही है आपका। तो ग्वालियर पर अंग्रेजों ने पुण्य कब्जा तो जो की थी 1858 में की थी, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
आगे क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है। क्वेश्चन है कि लखनऊ की बेगम हजरत महल के बेटे का नाम बताइए। देखिए क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि लखनऊ की बेगम हजरत महल के बेटे का नाम क्या था। The name of the son Begum Hazrat Mahal from Lucknow. You know that question here, name the son of the Begum Hazrat Mahal from Lucknow. The option here Birjis Qadr, B Nana Sahab, C Kunwar Singh, D Bajirao. देखा जाए तो नाना साहब तो इनके पुत्र थे नहीं, कुंवर सिंह भी नहीं थे, बाजीराव भी नहीं थे। तो देखा जाए तो ऑप्शन है बिरजेस कद्र थे। बिरजेस कद्र जो थे लखनऊ की बेगम हजरत महल के बेट, बेटे थे। तो ऑप्शन ए के साथ आप जा सकते हो, ऑप्शन ए आपका सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे जो क्वेश्चन आया है वो आपके समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि उस भारतीय सैनिक का नाम बताइए जिसने बैरकपुर में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह की कोशिश की, लेकिन गिरफ्तार कर लिया गया और 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी लटका दी गई। देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि उस भारतीय सैनिक का नाम आपको बताना है जिसने बैरकपुर में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करने की कोशिश भी की, लेकिन गिरफ्तार कर लिया गया और 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी लटका दी गई। Name the Indian soldier who tried to the rebel against the British at the Barrackpore but was arrest and hanging to be death on 8th April 1857. 1857, that is important. I repeat again, name the Indian soldier who tried to rebel against the British at the Barrackpore but was the arrest and hanging to be death on 8th April 1857. Option की तरफ देखें तो नाना साहब थे क्या वो, क्या बी बहादुर शाह जफर थे, या सी तात्या टोपे थे, या डी मंगल पांडे। तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ कि देखा जाए तो बैरकपुर में एक घटना घटी थी, वहाँ पर अंग्रेज़ों ने चर्बी वाले कारतूसों को चलाने की आज्ञा दी गई थी और जो कारतूस लाई गई थी उसमें जो है शुगर का और जो है गाय का जो है चर्बी और चमड़ियों का इस्तेमाल की गई थी, जिसके कारण सभी सैनिकों ने जो है इस, इस तोप को चलाने से इनकार कर दिया, इस कारतूस को चलाने से इनकार कर दिया, क्योंकि इस कारतूस को चलाने से पहले जो था उसको दांतों से खींच के चर्बी को हटानी थी। और आपको तो पता ही है कि हर धर्म में हर चीज़ की अलग मान्यता होती है। हिंदू जो है गाय को अपनी माता समझती थी और इन चमड़ी को मुंह में लगाना उनके लिए सही नहीं था। और मुस्लिम धर्म में सुअर का नाम लेना भी, यानी पिग का नाम लेना भी हराम था और वो नापाक हो सकते थे। तो इन्हीं कारणों से सभी सैनिक ने, चाहे हिंदू के हों चाहे मुस्लिम हो, सबने जो है कारतूस को चलाने से इनकार कर दिया। और इसमें से जो है एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे मंगल पांडे, उन्होंने भी इनकार कर दी और उनके साथ सभी सैनिक ने भी मना कर दिया। लेकिन ये विद्रोह काफ़ी दिनों तक नहीं चली। अंत में जो है मंगल पांडे को फांसी की सज़ा दे दी गई और उनको फांसी पर लटका दिया गया। लेकिन कहते हैं ये विद्रोह यहीं पर ख़त्म नहीं हुई, इसके बाद जो है विद्रोह की एक लहर सी चली। विद्रोह इतनी पावरफुल थी कि अंग्रेज की नींव तो वहीं पे उखड़ गई थी, लेकिन पंजाब के सिपाहियों के कारण अंग्रेज़ों ने बहुत आसानी से जो है इस विद्रोह को दबा दिया। अगर पंजाब के सैनिकों ने अंग्रेज़ों के साथ नहीं दिया होता तो शायद भारत 1857 में ही स्वतंत्र हो जाता। लेकिन कहते हैं ना, जो चीज़ जहाँ होना होता है वही होता है। जैसे इस क्वेश्चन में उस भारतीय सैनिक का नाम बताना था जिसने बै-, बैरकपुर में अंग्रेज के खिलाफ विद्रोह करने की कोशिश की, लेकिन गिरफ्तार कर लिया गया। अठारह, आठ अप्रैल अठारह सत्तावन को फांसी लटका दी। तो वो थे मंगल पांडे। जो मैं आपको कहानी बता रहा था वो मंगल पांडे के थे। अगर आपको क्वेश्चन में भी आ जाता है तो बहुत ही आसानी से आप जो है लिख सकते हो, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश भारत के संबंध में एक निवासी का सबसे अच्छा वर्णन करता है। यानी आपके जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से कौन सा जो है लाइन ब्रिटिश भारत के संबंध में, ब्रिटिश और भारत के संबंध में एक निवासी का सबसे अच्छा वर्णन करता है। I repeat in English, which of the following best describe a residence with the respect to the British Indian? You know that question is very interesting. Which one of the following best describe a resident with respect to the British India? Okay, the option here, एक अधिकारी जो सैनिक को शपथ दि-, दिल-, दिलाता है, बी राजस्व एकत्र करने वाला एक स्थानीय साहूकार है, सी, ब्रिटिश सरकार का एक वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी जो एक स्थानीय स्थान पर तैनात था और राज्य घटनाओं को नियंत्रित करता था। डी, भू राजस्व पर नियंत्रण करने के लिए एक स्थानीय जमींदार। तो देखा जाए क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, समझने वाली है कि निम्नलिखित में कौन ब्रिटिश भारत के संबंध में एक निवासी का सबसे अच्छा वर्णन करता है। तो आंसर देखने पर ये है, आंसर ये है, a senior British government administrative official या positioned in the local place and the controlling the happening of the kingdom. Means British सरकार का एक वरिष्ठ प्रशासकीय अधिकारी जो एक स्थानीय स्थान पर तैनात था और राज्य घटनाओं को नियंत्रित करता था। तो सी ऑप्शन आपका सही जाएगा, सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे जो हमारे समक्ष क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन है कि सिपाही अंग्रेज से नाराज थे क्योंकि, सिपाही अंग्रेजों से नाराज थे क्योंकि the Sepoys were angry with the British because, the Sepoys were angry with the British because A उनकी फूट डालो राज्य करो की नीति के कारण, बी कारतूस प्रकरण के कारण, या सी उनके असहिष्णुता व्यवहार के कारण, और डी इनमें से कोई नहीं। You know that question is very interesting. देखिए सिपाही जो नाराज हुए थे अंग्रेजों से, और ये नहीं कि सिर्फ हिंदू सिपाही नाराज हुए थे, हिंदू मुसलमान दोनों ही सिपाही जो थे नाराज थे। कारण क्या था? क्योंकि अंग्रेजों ने एक नया कारतूस लाए थे जो काफ़ी महत्वपूर्ण तो था, लेकिन उसमें कुछ खामियां थी। उसमें जो था गाय और सुअर की जो है चमड़ियों का और उनके जो है फैटों का उपयोग की जाती थी, और इस कारतूस को चलाने से पहले उस पे जो है मुंह से छिलना पड़ता था। और आपको पता ही हो है कि गाय जो होती है हिंदुओं की माता के समान होती है, और उसके चमड़ी को मुंह में रखना कहीं ना कहीं जो है भ्रष्ट होना के बराबर था। और पिग जो होता है मुसलमानों के लिए एक बहुत ही गंदा शब्द होता है, ठीक है, जिसको वो अपने जबान तक पर भी नहीं ला सकते थे, तो मुंह पर छूने की तो बात कई हजार किलोमीटर दूर थी। तो इसीलिए यहाँ पर हिंदू मुस्लिम एकता देखने को मिली, और हिंदू मुस्लिम दोनों सिपाहियों ने जो है कारतूस को चलाने से मना कर दिया। तो इसलिए वो बहुत नाराज़ थे अंग्रेज के खिलाफ, उन्होंने युद्ध की बिगुल बजा दी, और इसमें से मंगल पांडे भी एक थे। तो देखा जाए सिपाही के रूप में जो है अंग्रेज से नाराज इसलिए थे क्योंकि वो कारतूस प्रकरण के कारण। तो ऑफ द कार्ट्रिजेस एपिसोड, of the cartridges episode. Means B option आपका सही है। कारतूस के प्रकरण के कारण जो है इंडियन सिपाही अंग्रेजों से नाराज थे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे जो हमारे समक्ष क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन है वैसराय की उपाधि किसे दी गई थी। देखिए वैसराय जो होती है काफ़ी महत्वपूर्ण पदवी होती है, तो वैसराय जो है किसको दी जाती थी? Who was given the title of a Viceroy? Who was given the title of Viceroy? The Viceroy is the most important title here. Option मुख्य आयुक्त को दी जाती थी, या गवर्नर जनरल को दी जाती थी, या वन प्रबंधक को दी जाती थी, या इनमें से कोई नहीं। देखा जाए दोस्तों तो वैसराय यानी विसरोय काफ़ी महत्वपूर्ण पदवी थी और ये मुख्य तौर पे गवर्नर जनरल को कहा जाता था। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन आपका बी सही है, गवर्नर जनरल, यानी गवर्नर जनरल बी ऑप्शन सही है और गवर्नर जनरल के जो है वायसराय की उपाधि दी जाती थी। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आगे जो हमारे समक्ष क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है कि 9 मई अठारह सत्तावन को घटी घटना का क्रम नीचे व्यवस्थित क्रम में दिया गया है और दिए घटनाक्रम को सेट को सही क्रम चुने। देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये क्वेश्चन आपको काफ़ी जो है महत्वपूर्ण भी बात रखती है, क्योंकि अठारह सत्तावन की घटना एक महत्वपूर्ण थी और चैप्टर भी इसी पे आधारित है। तो ये अगर घटना आप अच्छे से याद कर लेते हो कि कौन घटना पहले घटी थी, तो मुझे विश्वास है कि आप सारे एमसीक्यू को करने में सक्षम हो जाओगे। और ये क्वेश्चन देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। तो ये घटनाक्रम है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहला तो घटना ये कहता है कि मेरठ में तैनात अन्य सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और ब्रिटिश अधिकारियों को कैद सैनिकों की रिहा कर दी गई। सैनिकों को एक समूह ने विद्रोह कर दिया और अपनी सैन्य वर्ग से बाहर निकाल दिए गए। रिहा किए गए सैनिकों में ब्रिटिश अधिकारियों को मार डाला और दिल्ली तक जो है मार्च करने के बाद मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को भारत का सम्राट घोषित कर दिया गया। चर्बी वाले कारतूस का उपयोग करने से इनकार कर दिया पर सैनिकों ने बर्खास्त कर दी गई और 10 साल की कैद की सजा भी सुनाई गई। तो क्वेश्चन है, a sequence of event that happened on 9 May 1857 are given below. In exemplified up to the order, pick up the correct order from the following set of the statement. You know that first statement here, The other soldier stand at the Meerut revolt and British officer release the imprisoned soldier. And second, a group of soldier is mounted and the walking out of their military barracks. And third year, the release of soldier killed the British officer and after the marchings to Delhi, proclaimed the Mughal Empire Bahadur Shah Zafar as the emperor of the India. And fourth year, the soldier were is a, are dismissed and the sen- sentenced to the 10 years imprisonment of refusing to be used to the brass categories here. तो क्वेश्चन क्लियर कि आपको 1919 में अठारह सत्तावन घटना को क्रम में व्यवस्थित करना है। A sequence of event that happen nine May eighteen fifty seven year. तो देखा जाए तो पहली घटना क्या घटी थी अठारह सौ संतावन में? पहली घटना अगर आपको पता लग जाए पहली घटना क्या थी, तो पहली घटना तो ये घटित हुई थी कि सैनिकों को एक समूह के विद्रोह कर दिया था और अपनी सैन्य बैरक से बाहर निकल गए थे। ये पहली घटना थी। तो देखिए ऑप्शन किन किन में जो है दूसरा ऑप्शन को पहला बनाया गया है। तो देखा जाए तो करीबन दो ऑप्शन में, ऑप्शन ए और डी में, तो इसका मतलब सी और बी जो है एलिमिनेट हो गए। देखिए एक अगर बात आपको पता होगा तो सारे आंसर जो है बेखूबी पता चल जाती है, ठीक है। तो पहला और डी में हमारा द्वंद्व यहाँ पर बन गया, ठीक है। यानी हमने सेलेक्ट किया group of soldier mountain and the walk out of their military barrack, यानी दूसरा ऑप्शन सही है। अगर आप अगला ऑप्शन को चुन लेते हो तो और भी थोड़ी सी जो है क्लैरिटी क्वेश्चन में आ जाएगी। तो अगला ऑप्शन ये कहता है कि चर्बी वाले कारतूस का उपयोग करने से इनकार करने पर सैनिकों को बर्खास्त कर दी गया और 10 साल की कैद सुना दी गई। देखिए सैनिक समूह विद्रोह कर दिया, क्यों किया? चर्बी वाले कारतूस को चलाने के कारण, और वो बैरक से बाहर हो गए। तो उसमें अंग्रेज सिपाही जो थे उन पे जो है क्रोधित किए, उन पे जो है उनको बर्खास्त कर दी और 10 साल की सजा सुनाई। तो ये दो सीक्वेंस बने। अब देखिए दो सीक्वेंस देखिए दोनों ही ऑप्शन में है, ए में भी है और डी में भी है। तो इसका मतलब ये दोनों ही सही है, लेकिन आगे आगे का जो है ऑप्शन आपको क्लैरिटी कर देगी कि कौन सा बात सही जाएगा। तो उसके बाद क्या घटना घटी जब उन्होंने 10 साल की सजा सुनाई गई? तो देखा जाए अगली घटना ये घटी कि मेरठ में तनाव अन्य तैनात अन्य सैनिकों ने भी विद्रोह कर दिया इस कारण से, और ब्रिटिश अधिकारियों ने कैद सैनिकों को रिहा कर दिया। देखिए, सैनिकों को विद्रोह कर दिया और ब्रिटिश अधिकारियों ने कैद सैनिकों को रिहा कर दिया। तो देखिए, दूसरा जो है, पहला ऑप्शन कहाँ पर अब आ रहा है? पहला ऑप्शन सिर्फ डी पार्ट में आ रहा है, तो इसका मतलब तीसरा डी ऑप्शन आपका सही है। तो तीसरा घटना जो यही घटा होगा कि ये सारे घटना के बाद जो है वो रिहा किए गए सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों को मार डाला और दिल्ली तक मार्च करने के बाद मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को अपना सम्राट घोषित कर दिया। तो आपने सीक्वेंस समझ लिया, इसका ऑप्शन डी सही है। पहला जो है सैनिकों ने समूह ने विद्रोह कर दिया और अपनी सैन्य बैरक से बाहर निकल गए। दूसरी है चर्बी वाले कारतूस उपयोग करने से इनकार करने पर सैनिकों ने बर्खास्त कर दिया गया और 10 साल की कैद की सजा सुनाई गई। तीसरी बात है मेरठ में तैनात अन्य सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और ब्रिटिश अधिकारियों कैद सैनिकों को रिहा कर दी। और अंतिम बात है रिहा किए गए सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों को मार डाला और दिल्ली तक मार्च करने के बाद मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को जो है भारत का सम्राट घोषित कर दिया गया। तो इंग्लिश में भी देख लीजिए क्या है। A group of soldier muttered is a walk out of there is a military of barrack, यानी option 2. And fourth year the soldier were dismissed and sentenced to be a 10 years imprisonment of refusing to use of grass cartridges here. And third of here, other soldiers studies of merit, revolt and of British officer are released with the imprison to the soldier. And the last third year, the released soldier killed the British officer and after the marches Delhi proclaimed and the Mughal Empire Bahadur Shah Zafar as the Empire of the India. Their option D is correct. दोस्तों यहाँ पर जो हमने क्वेश्चन किया है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन शायद ही आपको कहीं मिले। और ये सब भी महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि ये सब एनसीईआरटी के न्यू सिलेबस के अंतर्गत है और ये महत्वपूर्ण है। इसको आपको सोचना है, विचार करना है, समझना है और एक बात को ध्यान हमेशा रखना है कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। अगर आप चाहते हो कि आपके Tripan study centre और भी वीडियो लाए तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइए, जो भी आपको माध्यम लगता है कि आगे बढ़ सकता है वो सारी माध्यम का आप उपयोग कीजिए, क्योंकि आप ही जो हो ये सारे कार्य कर सकती हो। कहते हैं एक व्यक्ति से कुछ भी नहीं होता, एक व्यक्ति क्या कर सकता है, लेकिन एक व्यक्ति प्रयास कर रहा है, आप लोगों को जो है इसको कामयाबी की उस बुलंदी पे ले जाना है जिसको ये ज़रूरी है और सब बच्चों को सही ज्ञान मिले, यही Tripan study centre का जो है मेन विचार है। और देश का कल्याण हो, ये भी सबसे महत्वपूर्ण बात आता है। और देश की कल्याण तब होती है जब हर बच्चे जो है अच्छे कार्य में लगन से करेंगे, समझदार बनेंगे, पढ़े लिखे बनेंगे और किसी के बातों पर जो है नहीं आएंगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो दोस्तों Tripan सेंटर यहीं पे नहीं थमा है। यहाँ पर तो देखिए सिक्स से लेके एमए तक के बच्चों के लिए सारे वीडियो उपलब्ध है। तो ये बहुत ही आसानी से आपको जो है प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।